वेलकम बैक दोस्तों आज की इस लिटोरियल में हम सोजीबी के फ्री क्लाउड स्टोरिज के बारे में बात करेंगे इससे आप आपकी लैप्टॉप की जो मेमरी स्पेस है उसे सोजीबी तक बढ़ा सकते है जो से कंडर स्टोरिज होता है इसका फाइदा उन सब लोगों को जिनको अभी मेमरी स्पेस काम है उनके लैप्टॉप का मेमरी काम है उनके उन सभी लोगों के लिए यह बहुत काम का एक क्लाउड ड्राइव है जो यूटूबर है उनके लिए खास बहुत अची चीज है क्योंकि उनके सब के सब यूटूब के जो वीडियो उसका बैक अपर ले सकते हैं तो उससे कहा है अगर आपको लैप्टप को लेक्स होता है हार्डिक्स डिश्टा हो जाती है फिर करक्ट हो जाती है तो आप डायरेक्ली डिगो को लॉगइन करके वीडियो का बैक अप ले सकते हैं अभि इस टीट्रेल में हम देखेंगे कि डिगो कैसा desktop पर इंस्टाल करना है तो उसके लिए पहले आपको सैट पर जाना है dgo.com slash download पर यहां पर क्लिक करना है windows के लिए start download पर क्लिक कर दीजै यह download हो जाएगा बाद में इसे open कर लिए ओपन करने कहा दें इंस्टालेशन प्रोसेस पूछेगा तो आप इसे इंस्टाल कर दीजिए यह अभी इंस्टाल हो रहा है दोस्ते अभी इंस्टाल हो जुका है अभी इस पर आकॉंड बनाने के लिए यहां पर क्लिक कर दीजिए क्रियेट आकाउंट यहां पर आप अपनी इमेल आईडी डाल दीजिए जिससे आपको आकाउंड बनाना है पास्वोड डाल दीजिए और यहां पर आक्सिस परमिशन दे दीजिए दोस्ताबी इंस्टाल हो चुका है तोजीबी गास्टोरेज स्पेस अब इसमें अभी फोडर आड़ कर सकते धिन जो फोल्ड आपको बैककप लेना है तो अभी अढ़ फोल्डर टू बैककप पर क्लिक कर दीजिए और जो फोल्डर बैकप लेना है उस पर जाईए आभी मुझे ये फोल्डर को बैकप लेना है तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए यह दोस्तो बैकप लेना इसने शुरू कर दिया है ठंकी दोस्तो और इसी तरी के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो उसे कमेंट कर दीजिए